नमस्कार भाइयों, जय gomata, जय गोपाल। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel dairy agri consultant पे। दोस्तों, मेरा हमेशा उद्देश्य रहता है कि आप तक desi गाय के बारे में जितनी हो सके उतनी अधिक से अधिक जानकारी पहुंचा पाऊँ। आज फिर से Nari गाय के क्षेत्र में है और Nari गाय को कैसे किसान रखता है उसके बारे में इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, जो भी भाई पहली बार इस वीडियो में आया है वो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करे। और ये आप देख रहे हैं आबू पर्वत की टहलटी है, ये आबू जी का पिछला भाग है वो, और ये Nari गाय के ईसरा गांव वगैरह गांव है, तो वहाँ पे आपको लेके आया हूँ। और ये है गांव, इस गांव में आप देख सकते हो ये फेंसिंग जो करते हैं वो बबूल की, जो जिसका सदुपयोग वैसे भी हो नहीं पाता, उसका इस फेंसिंग के रूप में उपयोग करते हैं। पहले जलो लकड़ी के रूप में होता था। और ये इस तरह से एक छोटा सा गेट बनाते हैं। यहाँ पे इस बाड़े के अंदर सारी गाय अभी आ जाएगी। ये छोटा सा जो गेट हो गया और ये खोलते और खाद इस तरह से अपने इकट्ठा कर लेते और इस खुली जगह में सारी गाय आ जाती है। ये खूंटे हो गए जिन खूंटों से बांधा जाता है, और ये जो पत्थर को रख के अपने छाप और वो सारी चीज़ों से ये बनाया हुआ है। बस बंद कर दे। साथियों, Nari गाय वो नस्ल है जो सबसे कठिन भौगोलिक परिस्थितियाँ जो जालोर Sirohi की है वहाँ पर रह के सर्वाइव करती है। आप देख रहे हैं जो ये Nari नस्ल है, औसतन जो दूध होता है इस गाय का वो 3 से 3.5 4 लीटर एक टाइम का दूध दे देती है और बच्चे को पिलाने के बाद में। तो बहुत सुंदर Nari गाय आप सभी भाइयों के सामने दर्शन के लिए। तो ये गाय सारी खुले में चर के आती है दोस्तों, बहुत कम बाटा इनको देने की ज़रूरत पड़ती है। और यहाँ के जो रबाड़ी और इस समुदाय की एक जीवन दायिनी कह सकता हूँ मैं इसको। इस तरह से शाम को गोधूलिक बेला में खुले में चरकर ये Nari गाय का जो हर्ड है वो पूरा पहाड़ों के क्षेत्र में चरकर घर पे आता है। और जो भी दूध मिलता है वो दूध का घी भी बनाते हैं यहाँ पे लोग, और दूध का डेयरी के माध्यम से व्यवसाय भी करते हैं। तो Nari गाय इस रबाड़ी समुदाय के एक जीवन का हिस्सा बन गई है। ये आपको बिल्कुल दिख रही है आपके सामने Nari गाय। थोड़ा मिल्किंग जो पीरियड होता है वो कम होता है, पर बहुत मजबूत होती है। और जहाँ तक मैंने आज तक देखा है इन गायों के अंदर जो बीमारियाँ ब्रुसेला इस तरह की होने की बहुत संभावना कम होती है, और मेरे देखने में आज तक ऐसा कोई केस आया नहीं है। तो बहुत सुंदर Nari गाय के दर्शन आप सभी भाइयों को इस वीडियो के माध्यम से करवा रहा हूँ Sirohi के ईसरा गांव है, ईसरा के पास में यह नारी गाय का हर्ड है। और किसान के घर पर जो सेवा भावना इन लोगों की होती है दोस्तों, आज एक दो गाय भी अगर रखता है इंसान तो थक जाता है कि भी कैसे पाले क्या करे, पर ये गाय इनके यहाँ पर खुले में चर के आती है। और अभी जो एक दो महीना रुकने के बाद में अभी ये लोग सिर्फ गुजरात जाना शुरू कर देते हैं या मध्य प्रदेश जाना शुरू कर देते हैं या गुड़गांव इन क्षेत्र में आ जाते हैं इन गायों को चराते चराते, ताकि वहाँ पे इनको चारा मिल जाता है और एक खर्च और लागत कम हो जाती है। तो इन सभी चीज़ों के कारण ही ये गाय का हर्ड ये पाल पाते हैं। अपने घर से 8-9 महीने दूर रहना, और वो भी आपके पास कोई घर नहीं, एक बैलगाड़ी में अपना पूरा घर बना के चलना और इन गायों की सेवा के लिए घूमना, पता नहीं इनकी कितनी पीढ़ी तक आगे कर पाएंगे। पर आज जो नारी गाय बची हुई है Sirohi क्षेत्र के अंदर, तो उसका सबसे बड़ा कारण ही ये रबाड़ी और देवासी समाज है। तो इन जातियों को विशेष अभिनंदन है। नारी गाय आप सभी मित्रों के सामने बहुत सुंदर है। एक गल कंबल देखो आप इस गाय का, पीछे जो आ रही है, इनके घर के सारे हर्ड का मैं वीडियो लगभग दिखा रहा हूँ आपको। अब धीरे धीरे क्या हुआ है कि नंदी का थोड़ा सा उपयोग सही नहीं होने के कारण कुछ मिक्स में गाय इनके पास आती है, पर फिर भी प्रयास अभी हमारा रहेगा कि एक जागृति फैले और इसमें भी जो अच्छे दूध की 6-7 लीटर की गाय उनके बछड़े इन किसानों तक पहुँचे, तभी इन गायों को बचा पाना संभव हो पाएगा। तो अभी प्रयास हम कर रहे हैं कि भी अच्छे नंदी तैयार हो। सामने आपको दिख रहे आबू राज, आबू पर्वत, और ये सारी गाय चर के वापस पूरा परिवार ही दिन भर घर के जो वयस्क होते हैं वो गाय चराते, और बाकी जो महिलाएं हैं वो शाम को गायों के आने के बाद में उनका दूध निकालना, उनको चारा बाटा देना, बाकी सारी व्यवस्थाएं यहाँ पर करते हैं। और इस बाड़े के अंदर एक साथ एकत्रित हो जाती है। फिर जिन जिन के बच्चे दूध दूध करके जो दूहने वाले होते हैं उसके हिसाब से इनको छोड़ते हैं और दूध निकालने का प्रोसेस को शुरू करते हैं। बहुत सुंदर नारी गाय Sirohi की शान है और बहुत कम लागत में किसान इन गायों को यहाँ पालते हैं। एक आनंद का जीवन जीते हैं जो रबाड़ी समाज है वो। और ये नारी गाय को तो Sirohi और जालोर का बेल्ट है, तो यहाँ पे पूरी चरती हुई ऊपर पहाड़ों पे चढ़ जाती है। और यहाँ पे ये एक चौपड़ी बना रखी है जहाँ पे गाय अभी ये रखते हैं। तो यहाँ पे भी 2-1 महीने रहेंगे, महीने भर थोड़ा कम होते ही फिर ये गुजरात की तरफ चराने के लिए निकल जाएंगे। और दूध में भी ठीक है, दूध भी बहुत अच्छा है खुले में चर के इन गायों का। तो नारी गाय जालोर Sirohi के रबाड़ी और देवासी समाज के जीवन का एक मूल बन गई है।